हेलो व्योर्स इस अकाश रुपता एडवोकेट एंड यूर वेलकम टू आर नोले सुद्रा यूट्यूब चैनल व्योर्स आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक जी हाँ मैं आज आपके लिए लेके हाया हूँ यूएस स्पाउज वीजा रफ्यूजल केसीज इसको हम कैसे हैंडल करें वीजा रफ्यूज होने के बाद जूद भी कैसे यूएस में एंट्री लें और वो जो रफ्यूजल लगी है उसका रिप्लाई या अपील कैसे सम्मिट करें कि वो आपका पार्टनर का वीजा रफ्यूज कर दें और उसे सेक्शन 221G Immigration and Nationality Act का नोटिस सब्व कर दें इस नोटिस में यूएस इमिग्रेशन जो है वो 9 points पे आपका रिप्लाई आपसे मांगती है अगर यह रिप्लाई आप एक अच्छे डंग से रिपर्जेंट करके और प्रॉपर फेक्स के कोडिंग समिट करते हैं तो लगबग लगबग 100% चांसी होते हैं कि आपका वो मैटर्स के लिए किसी एड़ोगेट की रिक्वाइर्मेंट नहीं है पर यह वोला मैटर एक ऐसा है इसमें आप किसी अच्छे एड़ोगेट से रिप्लाई जरूर त्यार करें यह एक इतना इंपोर्टेंट नोटिस होता है जिसका रिप्लाई आप अपने आप से कभी भी करें किसी एक्सपर एड़ोगेटी राहे जरूर हासी भी करें तो मैं आपको भी अर्स अब बताने लगाओं वो कौन-कौन से पॉइंट से हैं जिसमें यह नोटिस इशू किया जाता है तो जो जी सेक्शन 221 जी 221 जी का नोटिस होता है इसमें 9 पॉइंट होते हैं सबसे प्रिंटिंग वेडिंग इंविटेशन और लिस्ट ऑफ गेस्ट विद देर डिटेल्स थर्ड लिस्ट ऑफ वेडिंग वेंडर्स एंड देर कॉंटक इंफरमेशन नेक्स्ट पॉइंट है इसमें 20 evidence demonstrating ongoing relationship between the parties 6. evidence of shared finance 7. evidence of visit by partner 8. list of all home and work addresses of your partner 9. and most important one notarize statements of parties pertaining to their meeting and decisions of marriage इन 9 points के उपर आपको एक detailed reply submit करना होता है वो reply एक ऐसा होना चाहिए कि जिसे first site में देखकर पढ़कर कोई भी immigration officer जिसने इस बात के उपर आपके visa के उपर decision लेना है वो full life convince हो जाए कि आप दोनों की relationship को उसके उपर बिल्कुल भी doubt ना हो मैं आपको बता देता हूं कि यह वला notice उसी condition में issue किया जाता है जब जो immigration officer है या जो आपके partner का interview ले रहा है अगर उसे यह doubt होता है कि यह आपकी जो marriage है यह सिरफ और सिरफ foreign जाने के परपस यह US में entry लेने के purpose से ही आपने करवाई गया है अगर उसे थोड़ा सा भी इस जी का doubt हुआ तो वह आपको यह notice issue कर देगा और आपके जाता status refuse मना जाएगा तो इसलिए जरूरी है इस notice का reply इस तरीके से त्यार किया जाए ताकि जो visa office हो पूरी तरह से convinced हो कि आपका यह husband wife का relationship है यह सिरफ US में entry लेने के लिए नहीं है यह genuine relationship है इससे Mary से पहले भी आप on going communication में थे और marriage के बाद तो हो ही तो अगर आप इन points को ध्यान में रखकर किसी अच्छे advocate से किसी expert person से इस पर सला लेके अगर इसका reply submit करते हैं तो 100% chances होते हैं कि आपको यूएस में entry मिले थ्यान में रखके अगर reply क्यार करते हैं इस notice का तो आपका यूएस spouse case visa sure shot आपको मिलेगा और viewers अगर फिर भी आपके mind में कोई doubt हो कोई clarity आप जाना चाते हैं तो screen पर दिये number से पर कभी भी मुझसे contact कर सकते हैं या फिर इस वीडियो के comment box में भी आप अपनी query put कर सकते हैं मैं उसका reply जरूर करूंगा तो viewers आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताईएगा अगर अच्छा लगा हो तो इसे like और share कीजिए और हमारे YouTube चैनल को subscribe कीजिए फिर मिले एक न्यू टोपी के साथ तक तक की लिए शुक्रिया धन्यवाद जैंग जै भरत